दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्त, जिंदगी में मिले अपॉर्चुनिटी को कभी नहीं खोना चाहिए। अगर मौका मिले तो चौका जरूर लगाना चाहिए, नहीं तो बाद में पश्चाताप के सिवा कुछ नहीं बचता। एक रमेश नाम का लड़का शहर के एक पेट्रोल पंप पर काम करता था। अब पेट्रोल पंप है तो वहाँ गाड़ियाँ तो आएगी तेल लेने के लिए। उसे नई और महंगी गाड़ियाँ देखना अच्छा लगता था, या कह सकते हैं महंगी गाड़ियाँ देखने का उसे शौक था। और कभी-कभी उसके अंदर से एक टीस सी भी उठती थी कि काश मेरे पास भी ऐसी कार होती। ऐसे ही चलता रहा। एक दिन उस पेट्रोल पंप पर एक चमचमाती हुई उस शहर की सबसे महंगी गाड़ी आके रुकी। रमेश गाड़ी को देखता ही रह गया। गाड़ी में बैठे हुए इंसान ने कहा, अरे कहाँ ध्यान है, पेट्रोल डालो। रमेश उस सूटेड बूटेड आदमी को भी देखता रहा और सोचने लगा, काश मेरी भी ऐसी ही लाइफ होती, कितना मजा आता। रमेश ने पेट्रोल भर दिए और फिर उसने गाड़ी ओनर के पास आकर पूछा, सर एक बात पूछूं? उसने कहा, पूछो। सर ये गाड़ी कितने की है? उसने कहा, क्या लेना है क्या? रमेश ने कहा, हमारी कहाँ औकात है सर, बस ऐसे ही पूछ रहा हूं। गाड़ी ओनर ने कहा, नब्बे लाख। नब्बे लाख गाड़ी की कीमत सुनकर रमेश सोच में पड़ गया, क्या पेट्रोल पंप पर काम करके ऐसे गाड़ी का सपना देखना, उसे पूरा करना संभव है? उस गाड़ी ओनर ने बोला, क्या सोच रहे हो? रमेश ने कहा, कुछ नहीं सर, आप भाग्यशाली हैं, ये सब मेरे बस की बात नहीं है। गाड़ी ओनर ने उसे अपना विजिटिंग कार्ड देते हुए कहा, इस पे हमारा फ़ोन नंबर है, इस पे फ्री होके कॉल करना, मैं तुम्हें रास्ता बताऊंगा जिस पे चल के तुम ऐसी गाड़ी आराम से ले सकते हो। और फिर गाड़ी ओनर वहां से चला गया। उसके जाने के बाद रमेश तरह तरह की बातें सोचने लगा, पता नहीं क्या काम करता होगा, कहीं फोन करूं और झांसे में लेकर कोई उल्टे सीधे गलत काम ही ना करवाने लगे मुझसे, फिर तो हम बर्बाद हो जाएंगे, क्या चक्कर में पड़ना है, यह पेट्रोल पंप का ही ड्यूटी ठीक है। और फिर रमेश ने उस विजिटिंग कार्ड को दो टुकड़े करके पास में पड़े डस्टबिन में डाल दिया। धीरे धीरे समय बीतता रहा। ठीक चार साल बाद उस पेट्रोल पंप पर उस शहर की सबसे महंगी गाड़ी आई, नब्बे लाख वाले से भी महंगी। रमेश देखता ही रह गया, पेट्रोल भरने लगा और गाड़ी को पूरे इत्मीनान से निहारता भी रहा। उसने सोचा कि गाड़ी ओनर से पूछते हैं आप कौन हैं, क्या काम करते हैं और इस गाड़ी की कीमत कितनी है। रमेश ने पूछ ही दिया और जो गाड़ी ओनर ने उसे बताया उसे सुनकर रमेश हैरान रह गया। गाड़ी ओनर ने कहा, आपने नहीं पहचाना मुझे, मैं आज से चार साल पहले इसी पेट्रोल पंप पर झाड़ू लगाने का, साफ सफाई का काम करता था। चूंकि वो सूट बूट टाई में था, रमेश पहचान नहीं पाया। रमेश ने कहा, ये सब कैसे हुआ? उसने बताया, वो जो आदमी नब्बे लाख की गाड़ी से आया था उसने आपको एक विजिटिंग कार्ड दिया था जिसे आपने दो टुकड़े करके डस्टबिन में डाल दिए थे।
मैं आप दोनों की सारी बातें सुन रहा था। मैंने उसके बात पे भरोसा किया। शाम को उस विजिटिंग कार्ड को उठाया, दोनों टुकड़े को मिलाया और अगले दिन कॉल किया, फिर मिलने गया। उसने एक अपॉर्चुनिटी दिया मुझे। उसने मुझे चार सालों में बहुत बड़ा टीम लीडर बना दिया। मेरी पूरी जिंदगी ही बदल गई। आपने अवसर को खो दिया और मैंने रिस्क लेकर मौका पर चौका लगा दिया। रिजल्ट सामने है। रमेश स्तब्ध सा रह गया, लेकिन अब पछताने से क्या फायदा जब आपने अपॉर्चुनिटी को समय पर एक्सेप्ट ही नहीं किया। दोस्त, किसी भी अवसर को खुली आंखों से देखना जरूर चाहिए, हो सकता है उसी से आपकी किस्मत चमकने वाली हो। दोस्त, वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब भी कर दें। Thank you दोस्त, धन्यवाद।